स्ट्रेंट टोड़े स्टेडी क्लास 6 लेसन 5 सेविंग सेविंग न्यू चेंज़स देर में भी सिट्रेशन वेन यू ओपन एंग जिस्टिंग सेट एंड एडिट पार्सियली और कम्प्लेटली एक सिट्रेशन होता है जब आप कोई भी सेट को ठीक है खोडते है ठीक तो और यहींग आप करने के लिए क्या करते हैं श्जीशन पार्स पार्स कितक है इत्यों के दिबाद अगर आप कोई भी सेट को क्या करना चाहते हैं सेइट कर ना चाहते हैं ठीक है उसी नाम से मतलब Whatever चाहते हैं उस नाम से अगर save करना चाहते हैं तो you can use either of the following simple option तो आप कौन सा एक simple option का use कर सकते हैं उसका option क्या रहता है control press yes से आप चानते हो ना कि क्या होता है save होता है optionally you can click on the floppy icon available at the top left corner and just above the file tab you can click आप click कर सकते flypy icon को जो top left corner पर रहता है file tab से जब जाते हैं तो this option will also save changes वह क्या कर देता है change मतलब save कर देता है you can also use third method to save the changes आप third method use कर सकते हो change मतलब save को बदलने के लिए which is save option available just above the save edge ठीक है option जब file menu पर जाएंगे तो वहाँ पर option आता है save save edge है नो तो जब save edge करेंगे तो आप फिर से कोई भी नाम से save किये हैं तो उसको दूसरा नाम चाहते हैं कि हम जो है save करें तो आप save as करके दूसरा नाम save कर सकते हैं ठीक है by default document saved in Excel 2010 or saved with the .xls extension इसका extension name क्या होता है 2010.xls ठीक है यह extension name है जादा तर कभी कभी पूछा जाता है कि इसका किसका MS Excel का extension name बताइए ठीक है तो क्या होगा इसका extension name .xls ठीक है और और इसका वर्जन जो होता है Excel version .xls ठीक है यह होता है close workbook अब अगर आप workbook को close करना चाहते हैं ठीक है To close the active workbook you will have to follow some steps आपको कुछ steps follow करना पड़ेगा जासे step 1 में क्या होता है पहले क्लिक करेंगे file tab को जो file option यहां पर दी रहता है यह देखिए यह जो पुरा आपका task bar है इसमे file option आता है मीनू में तो इसको जब क्लिक करेंगे तो यह open आ जाएगा ठीक है click on close button यहां पर दिया रहता है close button ठीक है जब close button पर क्लिक करेंगे तो आपका जो भी file खुला हुआ है वो क्या हो जाएगा बंद हो जाता है ठीक है और there is a shortcut key इसका shortcut key भी होता है आपका window जो खुला है उसको close करने का shortcut key क्या होता है control plus w इससे क्या हो जाता है close हो जाएगा open workbook अब आप अपना workbook खोलना चाहते है तो क्या करेंगे click the file menu सबसे पहले file menu पर जाएगे you can see open option in file menu file menu में open option आता है जब उसको click करेंगे तो आपका खुल जाएगा ठीक है खुल जाता है open जो भी आप चाहते हैं वह खुल जाएगा फिर recent workbook and recent place where you can see recently workbook and recently recent places from where workbook are opened click the open option it will open the browser dialogue as zone alongside ठीक है dialogue box यह open menu का मतलब खुल के आजाएगा once you select the workbook your workbook will be opened और आपको जो workbook select करना है वह आप यहां पे write करोगे और फिर open का option दबादोगे तो वह workbook आपका खुल के पुरा आ जाएगा ठीक है saving new set अब new set को save करना है तो फिर वही प्रोसेस जस्ट से file tab को open करिए फिर save as को option को क्लिक करिए फिर वह save हो जाएगा मतलब खुल जाएगा जो आपका होगा workbook उसको आप क्या करें अपना नाम डाल दीज़ें यहां पे ठीक है यहां पे नाम write करने के बाद यह क्या करने save को click कर दीज़ें ठीक है वह save हो जाएगा ठीक है और अगर आपका दूसरे नाम से है किसी नाम से है अगर जैसे आपका नाम है शीखा शीखा नाम दिया हुए है तो अगर आप उसको edit करना चाहते हो शीखा को change करके others करना चाहते हो तो आप वहां पे click करेंगे फिर उसको मतलब मिटा के सीखा others यहां पे कर दो और उसको option को click कर दो save कर दोगे तो वह आपका others नाम से आ जाएगा ठीक है यह होता है आपका save as ठीक है save as button sales and sales content sales and sales content sales and sales content sales are the basic building block of a worksit यह worksit का एक block होता है ठीक है content variety of content such as text formatting attributes formulas and function यह क्या रखता है अलग-अलग content को रखता है जैसे text को formatting attributes को formula को और function को यह सब इसको क्या करता है यह रखता है ठीक है to work with cell you will need to know how to select them insert content and delete cells and the cell content work करता है cell के साथ जो आपको मतलब जानने की आशकता है कि कैसे इसको select किया जाता है कैसे insert किया जाता है और कैसे cell को delete किया जाता है हना मतलब खटाया जाता है ठीक है before you enter your site worksheet data in MS Excel MS Excel में जो आपका worksheet होता है उसमें जाने से पहले you must know how to select cell in a worksheet आपको यह जानना जरूरी है कि cell को worksheet में कैसे select करना है ठीक है the cells cursor is a black border that surrounded the active cell in worksheet यह जो black border दिया हुआ है यह चीज आपका क्या है cell है यह जो छोटा छोटा है तो इसको आप select करके बड़ा भी कर सकते हो जो black border दिया रहता है किनारे किनारे वह क्या होता है ठीक है select multiple cells click and drag your mouse until all the adjoining cells you want her highlighted click करके उसको mouse से क्या कर सकते है उसको drag कर सकते है ठीक है आप चाहते है उसको highlight करना तो आप cells को क्या कर सकते है highlight कर सकते है release your mouse अपने mouse को क्या करिये the cells will stay selected until you click and the cell in the worksit अब cell को अगर add करना चाहते है add cell border ठीक है border इसमें अगर cell मतलब करना चाहते हैं तो क्या कर सकते हैं आप select the cell you want to format जो format आपको select करना है click the down arrow beside the border button in the font group add the on the home tab home tab पर क्या आता है वो font group आएगा a drop down menu appears with all border option you can apply to the cell selection use the border buttons on the home tab home tab पर एक आता है border border बार्डर को जब आप select करेंगे दिए figure में जब border को आप select करेंगे तो यहां पर क्या आएगा all border all border जब आएगा तो इसमें जो भी border आप लेना चाहते हैं जैसा border आपको अच्छा लगता है वो border आप यहां पर अपका बन जाएगा, जब आप सेलेक्ट करोगे तब ही, उक जब arrow से इसको drag करोगे तो आपने आप ही क्या होगा सेलेक्ट हो जाएगा और जो भी बडर आप अपना, मतलब चाईस की recording आप जो बडर लेना चाहते हैं आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है यही है इसमें add cell borders ठीक है to change the font font को अगर बदलना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं select the cell you want to modify कोई भी cell को आप select कर सकते हैं जो modify करना चाहते हैं click the drop down arrow next to the font command on the home tap home tap से क्या कर सकते हैं font को क्या कर सकते हैं drop down कर सकते हैं the font drop down menu appears move your mouse over the various fonts a live ठीक है यहां पर होता है color आता है ठीक है वह जैसे language यहां पर जब आप जाएंगे मिनू मनलब home tap पर home tap पर जाएंगे तो यहां पर जो भी आप मतलब लेना चाहते हैं language वह आप यहां से select कर सकते हैं जैसे आप यहां से जाके आप जो भी आप font लेना चाहते हैं तो वह select कर सकते हैं ठीक है जो भी आपको अच्छा लगता है ठीक है और यहां इसके दिया हुआ है to change font color font color अगर आपको चेंज करना है तो यहां पर दिया हुआ है मिनू में यह मिनू आप टैब है sorry home tab आप यहां पर color में जाते है color जो भी आपको लेना चाहर लेना है वह यहां पर आप select करते जाएंगे तो यह आपका change होता होता जाता है जो यह data दिया हुआ है ना cell में वह change हो जाएगा ठीक है जो भी color आप blue color लेना चाहते हो तो blue पर ऐसे करो यहां पर अपना cursor ले जाओगे तो blue color हो जाएगा red चाहते हो तो red हो जाएगा ओके तो इस तरह से आप change कर सकते हो याद रखना कि हमेशा कहां पर जाओगे home tap पर जाओगे ठीक है home tap पर जाने के बाद ही जो है वह command color लेगा जो भी लेना होगा वह सब आपका home tap से ही होता है ठीक है to add feel color feel background में भी आप color को change कर सकते हो देखो जैसे यह yellow किया है तो यह yellow हो जाएगा color change हो सकता है okay font color change है यह पहले से ही font color change है और अगर feel color background में अगर आप change करना चाहते हो तो background में भी हो सकता है लेकिन यह कहां से होगा home tap से होगा okay to change horizontally text alignment horizontally text जो alignment होता है वह भी बदल सकते हैं आप horizontally का मतलब क्या होता है जो ऐसे असर रहता है ठीक है row में ओके वह horizontally होता है select the cells you want to modify आप कोई भी ले सकते हो जो modify करना चाहते हो select one of the three horizontal alignment commands on the home tap home tap पर three horizontal alignment होता है कौन-कौन से होते हैं align text left center और align text right align text to the left of the cell यह क्या होता है सेल के left में होता है ठीक है वह आप अगर जैसे यह जो word लिखा हुआ है न इसको आप किस में कर सकते हो इधर कर सकते हो इधर क्यों है राइट है कि लेफ्ट है जाएंगे अगर हम लेफ्ट करना चाहते हैं ठीक है तो यह जो फॉन्ट आपका दिया हुआ है यह left में होचा एंस हाँ एक है और अगर jeар کے ना तो यह कहां होचाएगा और यह जाना चाहते हो तो यह जो रोहन दिटा हुआ है यह किदर हो जाएगा राइट में हो जाएगा यह राइट में यह सेल है सेल के किसमें हो जाएगा राइट में हो जाएगा ओके ओके स्टुडेंट्स फिर नेक्स ताइम नेक्स वीडियो थैंक्स